नमस्कार रास्तानी किचन में आका स्वागते आज मैं आपके साथ से करूँ कि किस तरीके से दूद को उपालना चाहिए कि आपके दूद की मलाई बहुती बढ़िया एकडम तिक जैसे की रोटी होती है उस तरीके से जमें आज कल यह बरेशारी रहती है कि दूद कितना भी कि अगर आप अपनाएंगे तो दूद में मलाई बहुती बढ़िया निकलेगी एकडम तिक जिसको आप खाने में भी सरुकर सकते तो चलते हैं वीडियो की तरव अगर वीडियो को अंतर देखना अच्छा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब कर सबसे पहले एक जाड जिसमें आप दूर्थ घरम करते हो उसमें फुली पेर डूस डालेंगी दूर्थ ढालने से पखले होड़ा पानी एडριेंगैं जिससे क्या होता है कि दूर्थ बटन के तले में चिप्के जाने और रोठी बंटी एकदम तिक मलाइव तयार होती है इसके लिए मैंने एक लिटर दूद लिया है इसको गर्म करने के लिए रखेंगे इसमें एक बात का ध्यान दखना होगा कि मलाइक निकालने के लिए जो दूद गर्म करेंगे उसमें से कम से कम आप गंटे तक दूद नहीं निकालेंगे तब उसमें 1.5 इंच जितने मोड़ी मलाई निकलती है अगर दूद को छेड़ देते हैं तो मलाई कम निकलती है यही समश्या सभी लोगों के साथ होती है दूद को अच्छे से गरम करेंगे और गेस को लोटू मीडियम रखेंगे दूद उबाल आने के बाद भी 5 मिनट तक अच्छे से उबालेंगे दूद को जितना अच्छे से गरम करेंगे उतनी ही अच्छे मलाई निकलती है दूद को अच्छे से गरम कर लिया है गरम करने के बाद दूद इस प्रकार का दिखाई देने लग जाता है इसको ठंडा करने ही अच्छी मरलाइक तयार होती है तो इसको आवर लाइट के डिफ्रीज में रख देते हैं